acharyaji, हमारे एक व्यूअर का ईमेल आपको पढ़कर सुनाना चाहते हैं।
जी। बिल्कुल स्वागत है।
नमस्कार acharyaji, मेरा नाम रोशनी है, मैं बक्सर में रहती हूँ। मेरा डेट ऑफ बर्थ 26 जून 1984 है। मेरे हस्बैंड मेरे पर बिल्कुल ध्यान नहीं देते हैं और उनका किसी लड़की के साथ रिश्ता भी है और उस लड़की ने मेरे पति पर वशीकरण करवा के उनको अपने वश में कर लिया है। पंडित जी, कोई ऐसा उपाय बता दीजिए कि मेरे पति ठीक हो जाएं।
आपका प्रश्न बहुत जायज़ है और ये बात एकदम सत्य है कि आपके पति को, क्योंकि आपके अपने जो रिलेशन, आपके अपने जो संबंध और आपके अपने जो आपसी तालमेल थे, उसमें ऐसी अव्यवस्था एकदम नहीं दिखाई पड़ती। अभी भी खैर बहुत बहुत विलंब नहीं है, बहुत देर तो नहीं हुई। आप एक बहुत प्रारंभिक काम करना शुरू करिए कि आप जो भी भोजन बनाती हैं उसका 10% कच्चा अनाज नित्य निकालना शुरू कर दीजिए। ये काम सिर्फ 21 दिन करना है। दिन शुरुआत करने का होगा गुरुवार। दूसरा, आप उनके परफ्यूम, जो भी सुगंध दे सकती है वस्तु, वो प्रयोग करते हो, चाहे वो हेयर ऑयल हो, चाहे परफ्यूम हो, चाहे जो भी चीज़ें स्मेल कर सकती हो, जहां से स्मेल आती हो, वो टोटल चेंज करने की कोशिश करिए। जो फ्रेगनेंस अभी वो यूज करते हैं उससे अलग उन्हें चीज़ें यूज करने के लिए बाध्य करिए प्रेम से। ये बात आपको बिल्कुल टोटली अलग लेकर के जाएगी, क्योंकि इससे किसी को कुछ नहीं लगेगा कि आप कोई उपाय कर रही हैं, जबकि ये बहुत बड़ा उपाय है। भैरव जी का दर्शन जरूर करवाइएगा इनको 5 से 7 बार बुधवार बुधवार, परमात्मा ने चाहा तो आप इससे मुक्त हो पाएंगे।
acharyaji, अभी हम वशीकरण पे जो चर्चा कर रहे थे उसमें हम ये जानना चाहते हैं कि आपने बोला कि इसको अच्छी तरह से भी यूज़ किया जा सकता है, तो इसका सकारात्मक प्रभाव क्या होता है और इसका बुरा प्रभाव क्या होता है, और बुरा प्रभाव से बुरे प्रभाव से बचने के लिए क्या किया जा सकता है?
जी। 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 क्या उपाय कर सकते हैं?
जी।
बिल्कुल ठीक बात है। देखो क्या है अनुजा कि ये अगर आप मानवीय मानव कल्याणार्थ कर रहे हैं तो बहुत अच्छा है, जिसमें किसी का भी अकल्याण नहीं हो, जन कल्याण की भावना से अगर ऐसा कोई भी काम आप करते हैं तो वो बहुत बढ़िया है।
जी।
अगर उसमें किसी का कल्याण छिपा है तो वो बुरा काम नहीं, अच्छा काम है।
अच्छा काम है।
लेकिन अगर ये ईर्ष्या में किया जा रहा है, मेरा ईगो हर्ट हो गया है इसलिए किया जा रहा है, तो ये टोटल गलत है।
गलत।
सही तरीका तो ये है कि जो व्यक्ति आया है उसे सद्बुद्धि प्रदान हो कि वो ऐसी भावना से मुक्त हो सके, और जिस व्यक्ति को वो ऐसा करना चाहता है उस व्यक्ति को सेफ किया जाए, सुरक्षित किया जाए कि उसको कोई दोबारा ऐसा नहीं कर पाए।
जी। नहीं कर पाए।
ये Jyotish है। Jyotish ये सिखाती है। Jyotish सबसे पहले आपको होप देती है, विश्वास देती है कि साहब चिंता मत करो, बहुत जल्दी सब ठीक होने वाला है, <laughs> ताकि आप उस वेदना से लड़ने की जो आत्मशक्ति आपकी बढ़ेगी वो सबसे बड़ा बल है।
बिल्कुल। वो सबसे बड़ा बल है।
हाँ, ऐसी अव्यवस्थाओं से जो लोग पीड़ित हैं उनको भैरव दर्शन करना चाहिए, गूगल लोबान अपने घर में जलाना चाहिए।
बिल्कुल आचार्य।
उन लोगों को देवदार की लकड़ी अपने घर में हवन में प्रयोग करनी ही चाहिए। और खास बात, जब भी हवन करें तो ये जो आजकल रेडीमेड हवन सामग्री आ रही ना, पंडित जी से भी बोले कोशिश करें उसको ना करें, क्योंकि ऐसा हवन करके हम और नकारात्मक चीजों को बढ़ाते हैं। जब भी वो शाकल्य पड़ता है, जब भी ऐसी सामग्री से आप हवन करते हैं जो अनुकूल नहीं है, जिसमें वो सामग्री नहीं कुछ भी डाला गया है, ऐसा करने से सकारात्मकता के साथ साथ नकारात्मकता भी आती है जो आपके लिए दुखदाई है।
बिल्कुल acharyaji, और हम यही चाहते हैं कि ऐसी नकारात्मक हमारे व्यूअर्स या हमारे कॉलर्स तक ना पहुंच पाए।
जी जी
तो आपकी आज्ञा हो तो अगले कॉलर से बात करें।
एकदम स्वागत है।
हेलो,
हाँ जी।
लव विद एस्ट्रोलॉजी में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आपका नाम?
हाँ जी, मैं गुरजीत कौर बोल रही हूँ, पंजाब फगवाड़ा से।
गुरजीत जी, बात करें acharyaji से।
नमस्कार,
नमस्कार पंडित जी।
कैसी हैं आप?
हाँ जी पंडित जी, कब से मैं ट्राई कर रही हूँ, आज मेरा लक है कि आपसे बात हो रही है।
एकदम बताइए।
मैं पंडित जी, मेरी बेटी है हरप्रिया कौर, उसका जन्म है 28 सितंबर 92, सुबह छः पाँच बजे।
हाँ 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 जी,
इसकी ना शादी की कहीं भी बात बनते बनते टूट जाती है, बनती नहीं है। एक लव अफेयर चलते हैं, वो भी फिर बात शादी तक टूट जाती है।
ठीक बात है। हाँ, इनकी कुंडली में लव मैरिज के तो एकदम योग नहीं है, तो इन्हें थोड़ा आपको बोलना होगा कि इस दिशा में एकदम भी प्रयास नहीं करें।
ओ
इनकी अरेंज मैरिज होगी और इनकी कुंडली के और इनके ग्रह नक्षत्रों के आधार पर जो चीज़ें मुझे समझ में आ रही हैं फिलहाल,
हाँ जी, हाँ जी।
आ, मुझे जितना कुछ अभी समझ में आ रहा है, इनका नाम और इनकी जो भी गणना मेरे मुझे दिख रही है उसके आधार पर मैं अगर बात करूं तो इनको लव मैरिज के लिए एकदम भी कोशिश नहीं करनी चाहिए। सिर्फ और सिर्फ अरेंज मैरिज ही इनको सुख प्रदान कर सकती है, क्योंकि इनके अपने ग्रह इस प्रकार के हैं कि इनको शादी के पहले और शादी के बाद भी दुख मिल सकता है अगर ये लव मैरिज की ओर जाती हैं तो।
अच्छा जी। अच्छा जी।
तो इन्हें अरेंज मैरिज ही करनी चाहिए। इसके लिए आप सबसे पहले गुरुवार का व्रत करें, राइट हैंड में थंब रिंग पहने, गले में प्रेम कवच धारण करें और महत्वपूर्ण काम इनको कहिए कि चने की दाल, केसर, पीला फूल और पीला कपड़ा ये निरंतर दान करें गुरुवार को, जब भी मौका मिले, जब भी अवसर मिले, चाहे गुरुद्वारे में करें चाहे मंदिर में करें, ये करना आवश्यक होगा।
अच्छा जी।
ऐसा करने से इनको जल्दी और अनुकूल और सुख प्रदान करने वाला वर मिलेगा और अच्छा दाम्पत्य जीवन हो।
हाँ जी। ठीक है पंडित जी,
जी।
शो पे कॉल करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका, और आप शो के बाद भी acharyaji से जुड़ सकते हैं।
धन्यवाद, धन्यवाद। Thank you. ठीक है madam, thank you, thank you.
Thank you, thank you.
बहुत बहुत धन्यवाद acharyaji, जितनी खूबसूरती से और सादगी से आप हमारे व्यूअर्स को, हमारे कॉलर्स को गाइड करते हैं, आई थिंक वो कहीं ना कहीं अपने एम तक, अपनी मंजिल तक ज़रूर पहुंच पाएंगे।
जी। जी।
इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद।
दोस्तों, अगर आप अपनी लाइफ के बारे में कुछ भी डिस्कस करना चाहते हैं, acharyaji से पर्सनली मिलना चाहते हैं, तो आप संपर्क कर सकते हैं।
अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो आप इसे लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। आप अपने विचार या सवाल कमेंट बॉक्स में लिख भी सकते हैं। आप आचार्य सतीश जी से मिलने के लिए हमें कॉल भी कर सकते हैं। हमारा नंबर है zero eight zero eight one four two six nine four zero.